ये कोनीफर की एक स्पीशीज़ है, जिस तरह दिदार, कायल, फर, चीड़, सप्रूस वगैरह होते हैं या ब्रिटल वगैरह होते हैं, उसी तरह से कॉनीफर की एक स्पीशीज़ है। इसको किश्तवाड़ी में हम इसको पस्तुल कहते हैं। पस्तुल सौ साल तक कभी डिकम्पोज न होने वाली लकड़ी होती है इसकी, पस्तुल की। इसका बोटेनिकल नेम taxus buccata है, taxus buccata. इसके अंदर एक केमिकल होता है टैक्सोल। टैक्सोल जो कि कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, उसको टैक्सोल निकाला जाता है इससे। बड़ा ही प्रीशियस है ये और बड़ी अच्छी लकड़ी होती है इसकी, जो कि बड़ी मजबूत होती है। अगर इसको पानी में रखा जाए, सौ साल तक भी रखा जाए, इसमें डिकम्पोजिशन कम होती है। देखिए आप लीफ जो ग्रेजिंग एक्टिविटीज़ के लिए भी विंटर में काम आती है ज़मींदारों को, टैक्सोल निकलता है इससे कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए। लकड़ी भी बहुत मजबूत होती है इसकी। इसकी जो ये बार्क है अंदर से, देख रहे हैं ये बार्क, इसकी बार्क के अंदर से जो होता है इसको चाय चाय जो कहवा बनाया जाता है उसमें डाला जाता है। बहुत ही गर्म होती है, बड़ी ही गर्म होती है ये। और ये कैंसर के लिए भी जो टैक्सोल होता है इसमें यूज़ होता है। कहवा चाय या नून चाय भी बनाते हैं इसको। बस इसके पत्ते ये बाहर के ये थोड़ा सा डालना पड़ता है इसको चाय में, उसको नमकीन चाय बनाओ आप या कहवा बनाओ आप, रंग रेड कलर का रंग बन जाता है चाय का। और इसके पत्ते बड़े ही बड़ी खूबसूरत हैं ये। हाई अल्टीट्यूड तीन हज़ार के ऊपर जो मीटर है सी लेवल से हाई अल्टीट्यूड पे पाया जाता है ये taxus buccata, टैक्सोल। इसको हम किश्तवाड़ी में पस्तुल कहते हैं। देख रहे हैं आप, ये बड़ा ही प्रीशियस, बड़ा ही एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है ये हमारी किश्तवाड़ की। हाई अल्टी जितने भी जंगल है हमारे कॉनिफर्स के हाई अल्टीट्यूड पे पाया जाता है। इस समय हम मंदराल में हैं, मंदराल जो कि इस समय क्वाठ ये सिंबल जो कुछाल होरना एरिया से के हाई अल्टीट्यूड पे हैं हम। ये जो आप देख रहे हैं कोई तीन हज़ार कोई बत्तीस सौ के मीटर मीटर से लेवल से इस लोकेशन पे हैं हम। आप देख रहे हैं ये taxus buccata का पेड़, शायद आप लोगों ने देखा नहीं होगा, तो देखा नहीं होगा तो देख लेंगे जिन्होंने देखा होगा अभी। इसका केमिकल निकलता है, इसकी वुड भी बड़ी अच्छी होती है, बड़ी फुट के हिसाब से मिलती है, बड़ी महंगी लकड़ी है इसकी। और उसका केमिकल टैक्सोल निकलता है इसकी बार्क से। देख रहे हैं आप किश्तवाड़ी taxus buccata पस्तुल, पस्तुल इसको हम लोकल लैंग्वेज में कहते हैं।